नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शशि और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Swad Se Sehat Tak.
दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं मिक्स वेजिटेबल का achar, यानी sabjiyon ka achar. बहुत ही chatpati recipe है। आजकल तो बहुत सारी अच्छी अच्छी सब्जियां मार्केट में आ रही हैं, तो ऐसे में mix achar बनाना तो बनता है। इसे आप तुरंत बनाकर तुरंत खा भी सकते हैं और इन्हें 6 महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए इस chatpati recipe को बनाना शुरू करते हैं। sabjiyon ka achar बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 2 गाजर, 1 मूली, 10 से 15 hari mirch, 1 शलगम और एक छोटी सी फूलगोभी। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जी ले सकते हैं। आप चाहें तो इसमें सब्जियां और ऐड कर सकते हैं, जैसे हो गई मटर, सेमफली, फ्रेंच बीन्स, अदरक, लहसुन, मतलब कि आपको जो सब्जी पसंद हो आप वो ले सकते हैं। और इनमें से अगर कोई सब्जी पसंद नहीं है तो उसे हटा सकते हैं। यहाँ मैंने सभी सब्जियों को अच्छे से धोकर छीलकर इस तरीके से काट लिया है। hari mirch को अभी अलग रखेंगे, इसे बाद में काटेंगे। अब इस पतीले में मैंने पानी को गर्म होने के लिए रखा है। पानी इतना लेंगे कि सब्जियां इसमें डूब जाएं। ये देखिए पानी में उबाल आने लगा है। अब सब्जियों को इसमें डाल देंगे। इन्हें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस 2 से 3 मिनट काफ़ी है। अब सब्जियों को सुखाने के लिए मैंने एक बड़े बर्तन पर इस तरीके से ही कपड़ा रख दिया है। सब्जियों को बाद में इसके ऊपर रखकर सुखाएंगे। सब्जियों को बीच बीच में चलाते रहेंगे। सब्जियां हल्की सी सॉफ्ट हो गई हैं। बस अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और सब्जियों को पानी से बाहर निकाल लेंगे। अब सब्जियों को पानी से बाहर निकालकर इस कपड़े पर रख देंगे। सब्जियों को हमने पानी से बाहर निकाल लिया है। अब इन्हें कपड़े पर इस तरीके से फैला देंगे। अगर आपके घर में धूप है तो इन्हें 2 घंटे के लिए धूप में रख दें, नहीं तो इस तरीके से कपड़े से पोंछ भी सकते हैं, या फिर इन्हें पंखे के नीचे सुखा लें। बस सब्जियों में पानी नहीं रहना चाहिए। मैंने सब्जियों को धूप में रख दिया है सूखने के लिए। अब hari mirch को धोकर इस तरीके से कपड़े या टिश्यू पेपर से सुखा लेंगे। फिर इसकी डंडियों को तोड़कर अलग कर देंगे और मिर्च को इस तरीके से 2 भागों में काट लेंगे।
मिर्च एकदम तैयार हो गई है। चलिए अब achar kamasala तैयार करते हैं। एक पैन को गैस पर गर्म होने के लिए रखेंगे। पैन में 4 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच जीरा, 3 चम्मच राई। यहाँ मैंने पीली राई ली है, आप काली वाली राई भी ले सकते हैं। 1 चम्मच मेथी दाना और 1 चम्मच कलौंजी को डालकर सूखा ही भुनेंगे। इसे ज़्यादा नहीं भुनना है, बस मसालों में से मॉइस्चर हटाना है। मसाले भून चुके हैं। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इन्हें मिक्सी के जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। मसाले को हमने ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए कितने बढ़िया से पीस गए हैं। सब्जियों को भी मैं धूप से ले आई हूँ। ये देखिए इनका पानी एकदम सूख गया है। अब इन्हें बड़े बर्तन में शिफ्ट कर देंगे। हरी मिर्च को भी इनके साथ ही मिला देंगे। जो मसाला हमने ग्राइंड करके रखा था उसे इनमें मिला देंगे। फिर एक पैन को गैस पर गरम करेंगे। उसमें आधा कप के करीब सरसों का तेल डाल देंगे। आप सरसों के तेल की जगह कोई भी तेल ले सकते हैं, पर अगर हम सरसों के तेल में achar बनाते हैं तो उसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तेल को धुआं उठने तक गर्म करेंगे। ये देखिए तेल में धुआं उठने लगा है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और तुरंत ही इसमें चौथाई टेबलस्पून हींग को डाल देंगे। फिर इसमें 2 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का डाल देंगे। 1 टेबलस्पून हल्दी और आधा टेबलस्पून धनिया पाउडर भी डाल देंगे। achar को थोड़ा सा तीखा बनाने के लिए आधा टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिलाएंगे। अब इस मसाले वाले तेल को सब्जियों के ऊपर डाल देंगे। इसमें 3 चम्मच नमक भी डाल देंगे। इन सबको सब्जी में अच्छे से मिला देंगे। achar हमारा एकदम तैयार है। यहाँ मैंने ये सफ़ेद सिरका लिया है। achar को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए इसमें 4 से 5 टेबलस्पून सिरका डालकर मिला देंगे।
achar एकदम तैयार है। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में डालकर 6 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा, कंटेनर एकदम सूखा होना चाहिए। इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। बस achar को निकालते समय सूखे चम्मच का ही इस्तेमाल कीजिएगा। इसे आप अभी भी खा सकते हैं, पर इसका टेस्ट 2 दिन बाद और अच्छा आएगा, क्योंकि इसमें सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो आप भी इस achar को बनाइए और अपने सिंपल खाने को चटपटा बनाइए।
दोस्तों, अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए और उसी के बगल में एक घंटी बनी हुई है, उसे दबा दीजिएगा। इससे मैं जब भी वीडियो को अपलोड करूंगी उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। Thank you so much for watching. Take care, bye bye.